हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope सब लोग बढ़िया होंगे, मौज कर रहे हैं यार। हम लोगों ने अपने पिछले वीडियो में यार इंटरव्यू सीरीज के, spring boot के इंटरव्यू सीरीज में पिछले वीडियो में हम लोगों ने कुछ टॉप annotations पढ़े थे spring boot के, ठीक है। बट सिर्फ वही एनोटेशन नहीं है, हम लोग क्या करेंगे, कोशिश करेंगे मैक्सिमम जितने कॉमन annotations यूज होते हैं उनको मैं समझा पाऊँ। तो इस वीडियो में मैं फिर से लेकर आ गया हूँ आपके लिए टॉप annotations, जिसमें हम लोग दस और इंपॉर्टेंट annotations को कवर करेंगे। साथ ही साथ में कुछ लोग पूछ रहे थे यार कि सर आपने जो annotations पढ़ाए थे उनके नोट्स कहाँ पे डाले, उनकी लिस्ट बना के कहाँ डाली। मैंने बोल दिया था भाई पिछले वीडियो में, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने क्या किया, मैंने एक रिपोजिटरी बना दी है, ठीक है, अपने गिटहब पे। Learn code with Durgesh search कर लो गिटहब पे, या फिर गूगल पे सर्च कर लो, बाद में गिटहब डाल देना, learn code with Durgesh GitHub, आपको ये रिपोजिटरी मिल जाएगी। एंड हमने रिपोजिटरी बना दिया top spring boot annotations. यहाँ पे पूरा प्रोजेक्ट तो मैंने कमिट कर ही दिया है, साथ ही साथ में मैंने क्या किया है, ये देखो, साथ ही साथ में मैंने सारे annotations भी डाल दिए हैं। इन annotations को मैं प्रॉपर यहाँ पे कमिट कर दूंगा, ठीक है, विद मैंने एक एक पॉइंट्स डाल दिया, एनोटेशन के बारे में डाल दिया, एक एक एग्जांपल छोटा छोटा डाल दिया, जिससे कि आप पूरा गाइड आपको मिल जाए, ठीक है। तो इस वीडियो में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कवर करते हैं दस और एनोटेशन यहाँ तक का। तो एक काम करते हैं, let's do, हम हमने रीड मी को, I think हमने रीड मी को अभी कमिट नहीं किया, so let me get and commit, and यहाँ पे डाल देते हैं टेन या वीडियो, वीडियो फर्स्ट, ठीक है, या ऐसा डाल दो टॉप टेन या टेन annotations को मैंने अभी लिखा है, कमिट कर देते हैं। एंड let's do Git पे चलते हैं और इसको हम लोग यहाँ से पुल करते हैं। मैं गिटहब डेस्कटॉप यूज़ करता हूँ तो मैं यहीं से पुश करूँगा, ठीक है। कमिट हो चुका है डायरेक्टली। मैं अब क्या करता हूँ, पुश कर देता हूँ बस, ठीक है। मैं गिटहब डेस्कटॉप यूज़ करता हूँ क्योंकि यार थोड़ा सा ही मुझे आसान लगता है बार बार कोड लिखने से, बढ़िया। Then finally हम यहाँ पे आ जाते हैं एंड रिफ्रेश कर लेते हैं और आपको यहाँ पे, ठीक है, ये देखिए, तो हम इस बार ये टेन कवर करेंगे यहाँ तक का। चलिए भाई वीडियो को स्टार्ट करते हैं, टेन कवर करते हैं, एक एक करके उठाएंगे और एक एक करके सीखेंगे। और साथ ही साथ में मैं कुछ समझाने के लिए यहाँ पे हमारे पास इस बार पेंट वाला या ड्रॉ भी ओपन है, स्केली ड्रॉ ओपन है। चलो सबसे पहले देखते हैं get mapping, post mapping, put mapping. ये मेथड्स, ये annotations जो है, ये स्प्रिंग एमवीसी के एनोटेशन है और इस तरह से बहुत सारे annotations है। मैंने सिर्फ तीन लिख रखे हैं, गेट, पुट, पोस्ट। इसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। तीनों एनोटेशन को एक ही बार में हम लोग फिनिश मारते हैं, तीनों एप्लीकेशन एनोटेशन को एक ही बार में फिनिश मारते हैं। कैसे, देखिए वेब के बारे में आप पहले समझो, वेब एप्लीकेशन के बारे में समझो गाइस, उसके बाद आप और भी चीज़ समझ पाओगे वेब एप्लीकेशन के बारे में समझो। कैसे समझिए, मैं समझा रहा हूँ आपको, उसी तरह समझिए। जब गाइस हम कोई एप्लीकेशन क्रिएट करते हैं, spring boot का वेब एप्लीकेशन क्रिएट करते हैं, तो एक वो एक बैकएंड का एप्लीकेशन होता है। बैकएंड का मतलब कोई भी क्लाइंट उसको किसी भी दुनिया के किसी भी कोने से उस एप्लीकेशन को रिक्वेस्ट भेज सकता है। तो एक एप्लीकेशन मैं यहाँ पे बना लेता हूँ जिससे कि आपको थोड़ा सा आइडिया मिल जाए। ये हमारा एक एप्लीकेशन है, ठीक है, ये हमारा spring boot का एप्लीकेशन है, ये बैकएंड का एप्लीकेशन है, ठीक है। अब हमारे पास हमारे पास कितने भी कोई भी क्लाइंट हो, जैसे हमारे पास ये क्लाइंट है, ये क्लाइंट है, ये क्लाइंट है सी वन, तो ये रिक्वेस्ट भेज सकता है, ठीक है। अब क्योंकि ये जो कम्युनिकेशन हो रहा है, ये रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेगा spring boot, आपका रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करेगा और रिक्वेस्ट को प्रोसेस करेगा, रिक्वेस्ट को प्रोसेस करेगा। मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगा भाई, ऐसा नहीं कि सिर्फ एनोटेशन की डेफिनेशन बता दूंगा। ये रिक्वेस्ट को प्रोसेस करेगा और डेटाबेस अगर एक्सेस करना होगा तो ये डीबी को भी एक्सेस करेगा, ये डीबी को भी एक्सेस करेगा, डेटा लेगा एंड रिक्वेस्ट को प्रोसेस करने के बाद यहां से वो जनरेट करेगा रिस्पॉन्स, मतलब आंसर देगा। कहने का मतलब ये रिक्वेस्ट आई, रिक्वेस्ट को आपके एप्लीकेशन ने एक्सेप्ट किया, प्रोसेस किया एंड then response में उसका उत्तर दे दिया। ये सिंपली आप ऐसे ही समझो, कैसा समझोगे ये गाइज, आप ऐसा समझोगे किसी आपसे कोई प्रश्न पूछ रहा है, आप अपने दिमाग में पहले तो प्रश्न को आप रिसीव कर रहे हो, एक बार प्रश्न आपने रिसीव कर लिया, उसके बाद आप अपने दिमाग में प्रोसेस करोगे कि भाई प्रश्न का उत्तर क्या हो सकता है। एक बार उत्तर सोचा, फिर आपने उसका उत्तर दे दिया उसको, तो रिस्पॉन्स दे दिया। रिक्वेस्ट मतलब चीज आई, प्रोसेस हुई, रिस्पॉन्स क्या क्लाइंट चाह रहा है, ये पूरा जो आर्किटेक्चर है इसको उसी को हम बोलते हैं क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर। अब देखो ये जो कम्युनिकेशन हो रहा है गाइस, ये जो कम्युनिकेशन हो रहा है ये ओवर एच टी टी पी होता है, H T T P internet, internet पे होता है। तो यहाँ पे जो रूल्स फॉलो होते हैं वो रूल्स होते हैं H T T P rules, H T T P rules, इन्हीं को हम बोलते हैं प्रोटोकॉल। तो रूल्स मतलब प्रोटोकॉल बोलते हैं, प्रोटोकॉल मतलब वो सारे रूल्स हैं कि ये जो चीज है प्रोटोकॉल, ये जो चीज है कम्युनिकेशन करने के लिए इन रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा इस क्लाइंट और सर्वर को। तो होता क्या है कि जब सी वन रिक्वेस्ट भेज रहा है तो वो एच टी टी पी प्रोटोकॉल को फॉलो कर रहा है, मतलब एच टी टी पी में जो रूल्स लिखे गए हैं, ठीक है। कुछ रूल्स मैं बताता हूँ, देखिए एच टी टी पी कहता है कि आपको जब भी क्लाइंट जब भी रिक्वेस्ट भेजेगा सर्वर को, ठीक है, तो ये रिक्वेस्ट किसी ना किसी एच टी टी पी मेथड को फॉलो कर रही होगी, मतलब वो ये रिक्वेस्ट गेट हो सकती है, गेट हो सकती है, वो रिक्वेस्ट पोस्ट हो सकती है, वो रिक्वेस्ट पुट हो सकती है, वो रिक्वेस्ट डिलीट हो सकती है। कहने का मतलब कि क्लाइंट करना क्या चाह रहा है बेस्ड ऑन वो रिक्वेस्ट को भेजेगा, गेट पोस्ट पुट डिलीट, ठीक है, तो वो रिक्वेस्ट को भेजेगा, पुट है यू है, ठीक है। तो हमारे पास जो सर्वर होगा उसके पास इसी टाइप की रिक्वेस्ट आएगी, वो वो गेट भी रिक्वेस्ट हो सकती है, वो पुट की पोस्ट की रिक्वेस्ट हो सकती है, वो पुट की भी रिक्वेस्ट हो सकती है, वो डिलीट की भी हो सकती है, और इनको हम बोलते हैं एच टी टी पी मेथड्स। ये क्या है गाइस, ये सारे एच टी टी पी मेथड्स हैं, एच टी टी पी मेथड्स हैं। अब बात को समझिएगा, अगर आप समझना चाहोगे तो समझ जाओगे। अब सर्वर के पास जिस टाइप की रिक्वेस्ट आई है, अगर गेट की रिक्वेस्ट आई तो गेट वाला काम करना है, ये स्टैंडर्ड बनाया गया है भैया, हमें डेटा को गेट करना है, मतलब डेटा को यहाँ से भेजना है, क्लाइंट उसे गेट करना चाह रहा है डेटा को, तो डेटा को यहाँ से भेजना है, ऐसा कोड लिखोगे डेटा जाएगा यहाँ से। पोस्ट की रिक्वेस्ट आएगी अगर तो डेटा को वो पोस्ट करना चाह रहा है, दैट मींस डेटा को सेव करना चाह रहा है। इसी तरह अगर पुट की डिलीट आएगी तो डेटा को अपडेट करना चाह रहा है। इसी तरह पैच की रिक्वेस्ट आ सकती है, इसी तरह डिलीट की भी रिक्वेस्ट आ सकती है, तो डेटा को डिलीट करना चाह रहा है। तो बेस्ड ऑन these methods किस टाइप की रिक्वेस्ट आ रही है उसी हिसाब से सर्वर उसको प्रोसेस करता है, सर्वर उसे प्रोसेस करता है। This is actually a server and this is actually a client. और सर्वर का कोड हम किसकी हेल्प से लिख रहे हैं, spring boot की हेल्प से लिख रहे हैं। तो यहाँ पे get mapping, put mapping, post mapping guys वही है।
गेट गेट यस अभी मैं आपको दिखाता हूँ, वेट बेटा सेकंड, चलते हैं आपको यहाँ पे, ये देखिए, ठीक है, इसको बंद कर दो, इसको भी बंद कर दो, ठीक है, यहाँ पे देखो, ठीक है, गेट मैपिंग, गेट मैपिंग वही है, get mapping, mapping means what कि हमें मैप करना है, गेट मैपिंग जो गेट वाली रिक्वेस्ट आ रही है, पोस्ट मैपिंग हमें मैप करना है कौन सी रिक्वेस्ट, पोस्ट वाली जो रिक्वेस्ट आ रही है। तो ये पोस्ट मैपिंग मतलब आप इसको यूज करने का मतलब इसको यूज करोगे पोस्ट रिक्वेस्ट को मैप करने के लिए, गेट मैपिंग गेट रिक्वेस्ट को मैप करने के लिए, ठीक है। इसी तरह डिलीट मैपिंग होगा डिलीट की रिक्वेस्ट को मैप करने के लिए, ठीक है। इसको थोड़ा सा हम लोग प्रैक्टिकली करते हैं तो समझते हैं, ठीक है। हम आ जाते हैं एंड पहले तो हम आ, अपने यहाँ पे आते हैं and let's open this in a full screen. हाँ ठीक है, यहाँ पे आ जाते हैं, इसको बंद कर लो भाई। हम अपने एप्लीकेशन को रन करते हैं एंड लेट्स डू दैट. हम मैंने क्या किया, चलते हैं एप्लीकेशन पे, हमने रन कर लिया समझने के लिए। हम बनाएंगे यहाँ पे कंट्रोलर, एक कंट्रोलर बनाएंगे। हमारे पास पेज कंट्रोलर है ऑलरेडी, आप समझना बात को, ठीक है। हमारे पास, अच्छा इसको छोड़ दो, हम एक नया कंट्रोल बनाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे एंड यहाँ पे एक बना देंगे जावा क्लास, नाम दे देंगे, इसको बना देते हैं यूजर कंट्रोलर, यूजर कंट्रोलर, ठीक है। इसको बनाएंगे कंट्रोलर और हम बनाएंगे इसको एज अ, क्या बोलते हैं भाई, इसको बना देते हैं हम लोग रेस्ट कंट्रोल बना देते हैं, जिससे कि हम डेटा को डायरेक्टली भेज सकें, ठीक है। तो हम इसको बना देंगे रेस्ट कंट्रोलर। तो डेटा को रेस्पॉन्स में डायरेक्टली भेजेंगे, लिस्ट होगी तो लिस्ट रेस्पॉन्स में जाएगी, ठीक है, अगर स्ट्रिंग होगी तो स्ट्रिंग रिस्पॉन्स में जाएगी। तो ये इसके साथ रिस्पॉन्स बॉडी ऑलरेडी लगा होगा। और इस कंट्रोलर को मैप करने के लिए मतलब कौन सी रिक्वेस्ट आएगी, हम कहेंगे रिक्वेस्ट मैपिंग की हेल्प से हम बताएंगे कि यूजर्स नाम के रिक्वेस्ट आप हिट करोगे, मतलब आप कुछ ऐसा यूआरएल फायर अप करोगे, ठीक है। आप लिखोगे पहले तो लोकल होस्ट, देन इस सर्वर का या इस spring boot का पोर्ट नंबर जिस पे चल रहा होगा, मैं कहूँगा ठीक है, then slash and then users, जैसे हिट करोगे आपकी रिक्वेस्ट यहाँ पे आ जाएगी, स्लैश यूजर्स, ये आपने यूआरएल बताया भाई, ठीक है। आ जाते हैं नीचे। अब यहाँ पे रिक्वेस्ट आएगी तो उस रिक्वेस्ट को हैंडल करने के लिए हमें कोई ना कोई एक हैंडलर बनाना पड़ेगा। चलो बना लेते हैं, हम कहेंगे पब्लिक, और हम यहाँ से रिटर्न कर रहे होंगे एक स्ट्रिंग, नाम होगा उसका, हम्म, नाम कुछ भी रख दो, सपोज हमने लिख दिया गेट यूजर्स, ठीक है, ये मेथड है। एंड यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, हम रिक्वेस्ट को मैप करेंगे या यूआरएल को मैप करेंगे अपने इस हैंडलर से, ये ही रिक्वेस्ट को हैंडल कर रहा है, तो हम यहाँ भी यूज करेंगे request mapping, not scope request mapping, और यहाँ भी हम यूआरएल दे सकते हैं कि यूजर्स के बाद हमें यहाँ गेट मारना है, समझ गए। तो आपको फायर करना होगा इस मेथड को कॉल करने के लिए, आपको क्लाइंट को क्या कॉल करेगा, ब्राउजर से स्लैश यूजर स्लैश गेट, तो आपकी रिक्वेस्ट यहाँ तक आ जाएगी, ठीक है। समझिएगा, मैं आपको करके भी दिखाता हूँ। और लेट्स डू, हम आ जाते हैं, ओपन कर लेते हैं यार, आई थिंक हम वी एस कोड ओपन करते हैं एंड हम लोग के पास यहाँ पे और थंडर क्लाइंट था तो मेरे पास, आई डोंट नो कहाँ गायब हो गया, कोई बात नहीं, जरा हम देखते हैं। थंडर क्लाइंट, थंडर क्लाइंट मेरे पास अभी शायद वो नहीं है, आया तो थंडर क्लाइंट, ठीक है, वह दोबारा से अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल करते हैं। पोस्टमैन मेरे पास है नहीं अभी, आई डोंट नो <laughs> ठीक है, ठीक है, थंडर क्लाइंट का तो मेरे पास एक्शन बार ही किसका है, Docker run and debug source, हमारे पास तो थंडर क्लाइंट का एक्सटेंशन ही नहीं आ रहा है, I don't know <laughs> क्यों ऐसा हो रहा है। ठीक है, तो ओके, तो ये बता रहा है this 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 extension has been disabled. Okay, हमें लग रहा है कि हमें इसको ओपन करना पड़ेगा, किसी प्रोजेक्ट को यहाँ पे ओपन करना पड़ेगा तब ये, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, let's do something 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 like something like चलते हैं वर्क स्पेस में एंड बूट में ही, बूट को ही ओपन कर लें क्या, spring boot प्रोजेक्ट को ही ट्रस्ट कर देते हैं और थंडर क्लाइंट अपने आप से आ जाएगा। ठीक है, तो मैं अभी बंद कर दूंगा थोड़ी देर के लिए एंड spring boot वूट छोड़ दो, बस मुझे यहाँ थंडर क्लाइंट चलाना है, तो हम थंडर क्लाइंट पे क्लिक करेंगे, ये रहा। ठीक है, बाकी आप इसको इनेबल करो, कर लो इनेबल यार। ठीक है, यहाँ से हम रिक्वेस्ट को बना सकते हैं। तो थोड़ी देर के लिए मैं रिक्वेस्ट को अभी डिलीट कर दूंगा, इसको भी डिलीट कर दूंगा, नई रिक्वेस्ट बनाऊंगा यहाँ से। ये एक क्लाइंट है, जैसे ब्राउजर है वैसे ये भी क्लाइंट है। तो यहाँ हम यूआरएल डालेंगे H T P H T P colon colon slash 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 local host colon eight zero eight zero slash user slash get. And हम इससे पहले क्या करते हैं, अपने प्रोजेक्ट में, ठीक है, कुछ एरर आ रही तो एरर को सही करते हैं, बिल्कुल यहाँ कुछ लिख देते हैं, हम लिख देंगे एस आउट लिख देते हैं गेटिंग यूजर, ठीक है, रिटर्न कर देते हैं ऑल यूजर्स, ठीक है, और हम अपने एप्लीकेशन को एक बार रीस्टार्ट कर लेंगे। चलो, तो हमारी एपीआई रेडी है। अब हम यहाँ आएंगे, सेंड करेंगे और आप देखोगे, ये देखिए ऑल यूजर्स का आउटपुट आपके पास आ रहा है। आउटपुट आ रहा है, इसका मतलब हमारा ये मेथड चला होगा, देख लो बिल्कुल गेटिंग यूजर्स, परफेक्ट। अब यहाँ पे कुछ annotations हैं जो बहुत तगड़े काम कर रहे हैं, वही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये देखिए, जब आपने रिक्वेस्ट किया तो ये रिक्वेस्ट है गेट की, यहाँ पे आप बता सकते हो कि ये रिक्वेस्ट किस टाइप की करने वाले हो, गेट की, पुट की, पोस्ट की, पैच की। तो ये जो रिक्वेस्ट गई है बाय डिफॉल्ट गेट की गई है। बाय डिफॉल्ट किसी ब्राउजर से आप जो रिक्वेस्ट करते हो गेट की होती है, तो यहाँ से मैंने गेट की रिक्वेस्ट मारी इस पर। तो हुआ क्या कि आपने रेस्ट कंट्रोलर से कंट्रोल बनाया और यूआरएल को हैंडल करने के लिए मैप किया है कि भैया ये यूआरएल है तो ये क्लास लोड हो, और उसके आगे यूजर्स के आगे अगर गेट फायर हो तो ये वाली क्लास, ये वाले मेथड चलना चाहिए, ये वाला हैंडलर चलना चाहिए, और वही हुआ। तो ये रिक्वेस्ट मैपिंग मैप कर रहा है किसे, यूआरएल को आपके हैंडलर मेथड से, ठीक है। लेकिन बाय डिफॉल्ट ये मेथड लेता है कौन सा, ये मेथड लेता है बाय डिफॉल्ट गेट। तो आपने गेट मारा तो गेट वही वाला मेथड चला, लेकिन अगर बाय डिफॉल्ट अगर या बाय चांस आप पोस्ट मार देते, सो आप देखना यहाँ पे चल तो रहा है पोस्ट से, बट पोस्ट कर देते तो आपको फिर पोस्ट को हैंडल करने वाला मेथड अलग से चाहिए था। देन अगर आप यहाँ पे डिलीट कर देते तो डिलीट को हैंडल करने वाला अलग मेथड चाहिए था, ठीक है, मैं बता रहा हूँ। तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा आपको, यहाँ पे कुछ और चीजें करनी पड़ेंगी। देखिए क्या हम इस रिक्वेस्ट मैपिंग के अंदर बता सकते हैं, देखिए मैं बता सकता हूँ वैल्यू कि इसकी एक्चुअली वैल्यू क्या होगी, गेट गेट, एंड यहाँ पे आप बता सकते हो एचटीटीपी मेथड चाहिए, देखिए मेथड, और आप यहाँ पे कंट्रोल स्पेस करोगे तो ये देखिए रिक्वेस्ट मेथड में आप वो मेथड स्पेसिफाई कर सकते हो जिस एचटीटीपी मेथड को ये वाला हमारे जावा का मेथड सपोर्ट करेगा। तो हम कहेंगे भैया हम गेट डाल देते हैं, तो अब क्या होगा कि अब ये मेथड इस कॉल को तो सपोर्ट करेगा बट गेट कॉल होनी चाहिए वो। मैं रीलोड कर रहा हूँ, लेट्स सी, आप देखो, ठीक है, मैंने रीलोड कर दिया, ठीक है, देखिए मैंने डिलीट कॉल किया, डिलीट मेथड को कॉल किया तो ये कह रहा है मेथड नॉट अलाउड। अगर मैं पोस्ट कर रहा हूँ तो देखना ये मेथड नॉट अलाउड आ रहा है, बट अगर मैं गेट करूंगा तो देखना मेथड हमारा अलाउड है और हमारा रिस्पॉन्स भी ऑल यूजर्स आ रहा है। समझ गए? तो यहाँ से आप बता सकते हो, अगर आप पोस्ट यूआरएल करना चाह रहे हो, पोस्ट यूआरएल को सपोर्ट कराना चाह रहे हो तो आप मेथड में पोस्ट बता दो। अब अगर अब ये मेथड क्या करेगा, आप पोस्ट को सपोर्ट करेगा, पोस्ट एचटीटीपी कॉल को सपोर्ट करेगा। तो आप गेट पे कॉल करोगे तो बताएगा method not allowed, method allowed नहीं है। बट अगर हम यहाँ पे चेंज करके पोस्ट कर दें तो हमारा मेथड अलाउड है। ये देखिए ऑल यूजर, समझ गया ना मेरी बात? तो आप क्या कर सकते हो, रिक्वेस्ट मैपिंग की हेल्प से आप मेथड्स अलग अलग डिफाइन कर सकते हो। बट एक्चुअली क्या है कि ये थोड़ा सा लंबा एनोटेशन हो जाता है। होता क्या है भाई, देखो इस एनोटेशन को सिंप्लीफाई करने के लिए spring boot या स्प्रिंग कहता है कि स्प्रिंग एनोटेशन भाई बहुत तगड़े होते हैं। तो spring boot कहता है कि यार हमारे पास इन दोनों को कंबाइन करके एक एनोटेशन है। वो कहता है कि आपका मेथड पोस्ट और मैपिंग दोनों को मिला के एक मेथड है, उसी को आप यूज करो, जो है मेथड का नाम पहले लिखना एंड फिर मैपिंग लिख देना। समझ गए? मेथड का नाम देन मैपिंग। तो हमें इस मेथड को पोस्ट मेथड से मैप करना था तो हम लिखेंगे यहाँ पोस्ट मैपिंग, पोस्ट मैपिंग और देन आप यहाँ पे अपना गेट या पोस्ट लिख दो। समझ गए? तो यहाँ पे पोस्ट मैपिंग का मतलब है कि ये यूआरएल तो पोस्ट को स्लैश पोस्ट को मैप कर रहा है, लेकिन एचटीटीपी मेथड किसको सपोर्ट कर रहा है, पोस्ट को सपोर्ट कर रहा है। समझ गए मेरी बात? सेम तरीके से हम इसको कॉल कर लें, इसी को अगर हम यहाँ पे कॉल कर लेते हैं और हम लगा सकते हैं get mapping and get get user, इसको कर देते हैं पोस्ट यूजर, पोस्ट यूजर। समझ गए? तो गेट मैपिंग का मतलब गेट एचटीटीपी को सपोर्ट करेगा और जो यूआरएल होगा वो गेट को सपोर्ट करेगा। ठीक है, एक बार मैं रन करके दिखाता हूँ। ठीक है, सो गेट पे गेट, गेट पे गेट वर्क करेगा। ये देखिए गेट पे गेट कर रहा है एंड पोस्ट पे पोस्ट वर्क करेगा, पोस्ट पे पोस्ट वर्क कर रहा है। देखिए ऑल यूजर्स। ठीक है, तो इस तरह से आप बता सकते हो। इसी तरह बहुत सारे मेथड्स हैं, जैसे अगर आपको पुट का सपोर्ट देना है अपने बैकएंड से तो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो पुट मैपिंग, पुट मैपिंग और यूआरएल भाई अपना दे दो जो भी यूआरएल आपको देना है, एंड देन ये है पुट यूजर, पुट यूजर्स। ठीक है, स्ट्रिंग लगाना का भूल गया मैं। ठीक है, देन अब पुट का भी सपोर्ट आ जाएगा। तो इसी तरह हमारे पास गेट मैपिंग है, पोस्ट मैपिंग है, पुट मैपिंग है और भी पैच मैपिंग है, ऐसे करके बहुत सारे मेथड्स हैं। तो पुट का भी हमारे पास सपोर्ट आ गया है, पुट का भी हमारे पास सपोर्ट आ गया। ये देखिए पुट का भी सपोर्ट आ रहा है। बाकी आप यहाँ से रेस्पॉन्स अलग कर सकते हो, थोड़ा सा रेस्पॉन्स में भी एक्सपेरिमेंट करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, चलो बाद में एक्सपेरिमेंट कर लीजिएगा। एक्सपेरिमेंट करने का मतलब मैं सिंपली यही करता कि देखिए यहाँ से लिस्ट रिटर्न कर देते तो अपने आप से जेसन में लिस्ट कन्वर्ट हो जाती। यहाँ से कुछ डेटा और रिटर्न कर सकते थे, मैप कर सकते थे, जिस हिसाब से करोगे spring boot इतना समझदार है वो कर देगा। सो आई थिंक ये वाले आपको एनोटेशन समझ में आए होंगे गाइस, कौन से, ठीक है, ये वाले get mapping, post mapping, put mapping. Request body तो हमने पहले समझाया था कि अगर आपके पास कंट्रोलर है, डेटा देखो बाय डिफॉल्ट कंट्रोल है तो अगर आप हैंडलर में कोई स्ट्रिंग रिटर्न करते हो तो वो एक टेम्पलेट का नाम होता है। तो रिक्वेस्ट बॉडी की हेल्प से आप क्या कर सकते हो कि आप हैंडलर पर रिक्वेस्ट बॉडी यूज कर सकते हो और या फिर क्लास पे भी यूज कर सकते हो। और उसका मतलब है कि भाई हमने जो रिस्पॉन्स भेजना है उसके अंदर हमें डेटा भी भेजना है, ठीक है। तो रिस्पॉन्स बॉडी, बाकी जैसे अगर हम यहाँ पे कंट्रोलर यूज कर रहे हैं तो कंट्रोलर के साथ साथ हम रिस्पॉन्स बॉडी यूज करेंगे तो हमारे, हमारा वही काम होगा जो रेस्ट कंट्रोलर का काम है, ठीक है। इसका सोर्स डाउनलोड करके थोड़ा सा इसको पढ़, पढ़ सकते हो कि ये क्या है। Annotation that indicates method returns value should be bound to web response body, समझ गए ना। जो अगर आपने रिस्पॉन्स बॉडी लगा दिया इसका मतलब वैल्यू जो आप रिटर्न कर रहे हो वो रिस्पॉन्स के बॉडी से ही बाउंड हो जाएगी, चिपक जाएगी, वही जाएगी रिस्पॉन्स में, ठीक है। तो कंट्रोलर और रिस्पॉन्स बॉडी को एक साथ मिला करके हमारे पास रेस्ट कंट्रोलर बनता है, ये चीज याद रखिएगा, ठीक है। तो इसको मैंने पिछले बार भी डिस्कस किया था। सर्विस और रिपोजिटरी, ये दोनों component at the rate component ही जैसे काम करते हैं, बट आपको सर्विस पे सर्विस अगर कोई बनानी है तो सर्विस यूज करना है और रिपोजिटरी बनानी है तो रिपोजिटरी यूज करना है। बताता हूँ ये स्पेसिफिक टू that काम के लिए है। जैसे देखिए अगर आप कोई सर्विस बना रहे हो, मतलब कोई बिजनेस लॉजिक इंप्लीमेंट कर रहे हो, बिजनेस लॉजिक इंप्लीमेंट कर रहे हो तो उसके लिए सर्विसेज होती हैं, ये सारी सर्विसेज हैं। ये देखिए, तो इन सर्विसेज को जैसे आपने एक सर्विस और बनाई, लेट सपोज कि हमारे पास एक पेमेंट सर्विस है, पेमेंट सर्विस, पेमेंट सर्विस, ठीक है। एंड यहाँ पे आप लिखने वाले हो क्या, बिजनेस लॉजिक, कोई आपका बिजनेस लॉजिक है, बिजनेस, बिजनेस लॉजिक है, ठीक है, बिजनेस लॉजिक है, कोई भी आपका बिजनेस लॉजिक है। तो ये जब आपके क्लास के अंदर कोई बिजनेस लॉजिक होता है तो उसी को बोलते हैं सर्विस, ठीक है। और उस सर्विस को एनोटेट करने के लिए आप यूज करते हो सर्विस, ठीक है। तो सर्विस एनोटेशन ये बताएगा कि हमारी पूरे एप्लीकेशन में ये है सर्विस, और सर्विस होती है क्या, कंपोनेंट स्प्रिंग की, इनका ऑब्जेक्ट अपने आप से बन जाएगा, अपने आप से स्प्रिंग कंटेनर ऑब्जेक्ट बना देगा और कहीं भी इसको इंजेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो indicate that the annotation class is a service. ये, ये बताएगा कि हमारी जो एनोटेटेड क्लास है वो एक सर्विस क्लास है, originally defined by domain driven design, ठीक है। चलो भाई, operation offered an interface that stands alone model and no encapsulated state may also indicate that the class is a business service facade, ठीक है, इन कोर जो पैट डिजाइन पैटर्न समथिंग सिमिलर, ठीक है। This annotation is a general purpose stereotype and individual team may narrow this semantic and use appropriate. तो सिंपल सी बात है, this annotation serve as a specialization of component allowing for implementation classes to auto detect through class path scanning. Actually कह सकते हो कि ये जो क्लास है, ये जो सर्विस क्लासेस होती हैं वो सिमिलर आप एट द रेट कंपोनेंट लगा के भी वही काम कर सकते थे, बट ये स्पेसिफिक टू सर्विस है, मतलब सेमेंटिक बताती है कि भाई हाँ ये सर्विस है इसीलिए इसको एट द रेट सर्विस से लो। समझ गया ना मेरी बात? तो है ये वही एट द रेट कंपोनेंट ही का, कंपोनेंट का ही काम करती है, मतलब यहाँ पे आप एट द रेट कंपोनेंट ही यूज कर सकते थे, ठीक है। सेम तरीके से अगर आपके पास कोई डेटा बेस लॉजिक है, डाओ लॉजिक है, ठीक है, आपके पास यहाँ पे कोई रेपोजिटरीज है, repositories, I don't want to create a class, so delete this class.
ठीक है। I want to create a package, तो हम यहाँ पे जाएंगे, let me create package, नाम देते हैं रेपोजिटरीज, ठीक है। यहाँ पे आपके पास कोई क्लास है, सपोज यूजर रेपोजिटरी, रेपोजिटरी, ठीक है। Repository means what guys? Repository means कि ये ऐसी क्लास है जो इंटरेक्ट कर गई हमारी डेटाबेस से, डेटा सोर्स से। कोई जरूरी डेटाबेस ही हो, कहीं से डेटा आ रहा है वहां से इंटरेक्शन होगा इस क्लास का। यूजर का डेटा लाएगी, यूजर का डेटा सेव करेगी, बहुत सारे काम कर सकती है, बट हम लोग ज्यादातर डेटाबेस ही यूज करते हैं, ठीक है। तो डेटाबेस से डेटा लाएगी, डेटाबेस से इंटरेक्ट करेगी, उसको हम बोलते हैं रेपोजिटरी, रेपोजिटरी, ठीक है। और इसको हमें स्प्रिंग का कंपोनेंट बनाने के लिए हम यूज करते हैं रेपोजिटरी, रेपोजिटरी। समझ गए मेरी बात? सेम आप क्या करो, indicates that annotated class repository originally simply वही है यार कि अगर ये लगा दोगे तो हमारी क्लास एक रिपोजिटरी बन जाएगी। That means कि ये बाकी सारा काम वही करेगी जो एट द रेट कंपोनेंट कर रहा है, बट ये थोड़ा सेमेंटिक लेवल का एप्लीकेशन है, थोड़ा मोर स्पेसिफिक है कि भाई ये रिपोजिटरी है, ठीक है। तो किसी भी रिपोजिटरी को बना रहे हो और यहाँ पे डीबी लॉजिक आएगा या डेटा लॉजिक आएगा, ठीक है। सपोज आपने डेटाबेस ऑपरेशन कोई कर रहे हो, डेटाबेस ऑपरेशंस कोई कर रहे हो, ऑपरेशंस कर रहे हो, तो ये सब आपको ध्यान रखना है। तो आपको रिपोजिटरी यूज करनी है। सिंपल सी बात है, अगर आप एमबीसी से रिलेटेड काम करो, यूआरएल्स को मैप करना है तो आप कंट्रोलर यूज करोगे, रेस्ट कंट्रोलर यूज करोगे, सर्विसेज बनानी तो एट the rate services use करोगे, रिपोजिटरीज बनानी तो at the rate repository use करोगे। ये सारे एक ही तरह के काम करते हैं, बट ये थोड़ा सेमेंटिक को फॉलो करते हैं, मीनिंग को फॉलो करते हैं कि भाई इसके साथ ये यूज करना, इसके साथ यूज करना, थोड़ा सा मतलब कह सकते हो कि स्पेसिफिक एनोटेशन है, ठीक है। अब बात करते हैं ये दो annotations, enable auto configuration. Enable auto configuration क्या करता है, ये spring boot का सबसे तगड़ा एनोटेशन है, या spring boot में सबसे मतलब इसका यूज किया जाता है, ठीक है। इनेबल ऑटो कॉन्फ़िगरेशन मतलब सिंपली ये है कि ये जितनी ऑटो कॉन्फ़िगरेशन है उनको बाय डिफॉल्ट इनेबल कर देगा। अब देखो यार, हाँ ऐसा नहीं कि सारी एनोटेशन सारी सारी चीजें अपने आप से इनेबल हो जाएंगी। बात को मेरी समझना, बात को मेरी समझना गाइज। यहाँ पे कहने का मतलब है कि तीन टुकड़ों में ये काम करता है। आपने इनेबल ऑटो कॉन्फ़िगरेशन लगाया, इनेबल ऑटो कॉन्फ़िगरेशन लगाया तो होगा क्या समझना। सबसे पहले, सबसे पहले देखा जाएगा कि आपके पॉम डॉट एक्सएमएल में, पॉम डॉट एक्सएमएल में कौन सी डिपेंडेंसी अवेलेबल है, कौन सी मेवन डिपेंडेंसी अवेलेबल है, मेवन डिपेंडेंसी अवेलेबल है, समझ गए, कौन सी डिपेंडेंसी अवेलेबल है। लेट सपोज आपके पॉम डॉट एक्सएमएल में अवेलेबल है स्टार्टर वेब या वेब की डिपेंडेंसी अवेलेबल है, ठीक है, वेब की डिपेंडेंसी अवेलेबल है। अब यहां पे रोल होगा spring boot जो auto auto configuration, enable auto configuration annotation है, उसका सबसे बड़ा रोल आएगा। सबसे पहले वो, वो, वो यही चेक करता है, वही वो यही चेक करता है कि क्या हमारे पास कौन सी डिपेंडेंसी हमारे पॉम डॉट एक्सएमएल में, based on that dependency, based on that dependency वो क्या करेगा, वो ऑटो कॉन्फ़िगरेशन को इनेबल करेगा, ऑटो कॉन्फ़िगरेशन को इनेबल करेगा, ठीक है। तो क्लास पाथ में जो डिपेंडेंसी होगी, ठीक है, जो डिपेंडेंसी होगी क्लास पाथ में डिपेंडेंसी आएगी कैसे, यहां से डाउनलोड होगी। तो क्लास पाथ में जो भी डिपेंडेंसी होगी, इनेबल ऑटो कॉन्फ़िगरेशन क्या करेगा, ऑटो उससे रिलेटेड ऑटो कॉन्फ़िगरेशन को इनेबल कर देगा। That means web है तो यहाँ पे सर्वलेट अपने आप कॉन्फ़िगर हो जाएगा, डिस्पैचर सर्वलेट कॉन्फ़िगर हो जाएगा, वेब एमबीसी अपने आप से ऑटो कॉन्फ़िगर हो जाएगा, ठीक है। अगर आपके डिपेंडेंसी में यहाँ पे आपने जेडीबीसी भी लगा रखा है, स्प्रिंग जेडीबीसी, जेडीबीसी, तो यहाँ पे डेटा सोर्स कॉन्फ़िगर हो जाएगा अपने आप से, डेटा सोर्स कॉन्फ़िगर हो जाएगा, डेटा सोर्स भी कॉन्फ़िगर हो जाएगा अपने आप से, जेडीबीसी टेम्पलेट, जेडीबीसी क्लाइंट सब कॉन्फ़िगर हो जाएंगे, जेडीबीसी टेम्पलेट क्लाइंट सब ऑटो कॉन्फ़िगर हो जाएंगे अपने आप से। तो इस ज़्यादातर क्या होता है कि इस पर कंडीशनल कॉन्फ़िगरेशन लगी होती है, कंडीशनल कह सकते हो कि कॉन्फ़िगरेशन लगी होती है, तो बहुत सारी क्लासेस लिखी गई हैं, वो क्लासेस तभी चलेंगी जब वो डिपेंडेंसी अवेलेबल होगी, समझ गए। बाय डिफॉल्ट अगर बहुत सारी चीज़ें, मतलब बाय डिफॉल्ट तो यही होता है। सबसे पहले आपके क्लास पाथ में चेक होती है डिपेंडेंसीज, पॉम डॉट एक्सएमएल में ऑब्वियसली बात होंगी तो क्लास पाथ में आ जाएंगी, इसलिए मैंने यहाँ पॉम डॉट एक्सएमएल लिखा, पॉम डॉट एक्सएमएल में है, अगर आपने रीबिल्ड किया तो अपने आप से क्लास पाथ में आ जाएंगी, तो क्लास पाथ में चेक होगी। देन अगर क्लास पाथ में अवेलेबल होगी डिपेंडेंसी तो based on that available dependency हमारी वो वाली ऑटो कॉन्फ़िगरेशन क्लास एग्जीक्यूट हो जाएगी जिसके अंदर उसके ऑटो कॉन्फ़िगरेशन के को, का कोड लिखा गया होगा। तो कंडीशनल कॉन्फ़िगरेशन होगी यहाँ पे, ये चीज याद रखिएगा, ठीक है। अगर हम चाहते हैं फोर्सफुली किसी भी कॉन्फ़िगरेशन को एक्सक्लूड करना तो हम उसको कर भी सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। सपोज हम अपने मेन एप्लीकेशन यहाँ पे आ गए एंड यहाँ पे हमने at the rate enable auto configuration, enable auto configuration लिखा। देन हम यहाँ पे देखोगे तो हम यहाँ पे और भी चीजें बता सकते हैं, एक्सक्लूड बता सकते हैं। यहाँ पे हम अगर उस ऑटो कॉन्फ़िगरेशन की क्लास लिख दें जो ऑटो कॉन्फ़िगरेशन कर रही है तो वो ऑटो कॉन्फ़िगरेशन डिसेबल हो जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल हमें यहाँ पे data source, data source auto configuration अगर मैं यहाँ पे लिख दूं तो ये हमारे पास कॉन्फ़िगरेशन डेटा सोर्स की नहीं होगी क्योंकि ये एक्सक्लूड हो जाएगा, ठीक है। और ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है attribute should be specified by Spring Boot application. Okay, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। हम यहाँ पे भी आई थिंक यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसका मतलब भी वही होता है। हाँ बिल्कुल, तो इसके अंदर भी ऑलरेडी लगा तो अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं है, मैं बस बताने के लिए कर रहा था। बट हाँ, इसको हम दूसरे कॉन्फ़िगरेशन क्लास पे आंख बंद करके लगा सकते हैं, यहाँ पे भी लगा सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। तो अब data source auto configuration, data source auto configuration class नहीं चलेगी और हमारा डेटा सोर्स नहीं कॉन्फ़िगर हुआ। कॉमा लगा के और भी क्लासेस आप बता सकते हो, जैसे मैंने कहा J D B C template auto configuration, template auto configuration dot class, और web M V C auto configuration class, समझ गए, web M V C auto configuration class. बहुत सारी क्लासेस आप डिसेबल कर सकते हो, ग्राफक्यूएल वगैरह भी डिसेबल कर सकते हो, आपकी मर्जी। लेकिन फिर आपको अगर आपने ये चीज़ कर दिया ना तो आपको खुद से इसकी कॉन्फ़िगरेशन फिर बतानी पड़ेगी। तो आप इनेबल डिसेबल भी कर सकते हो ऑटो कॉन्फ़िगरेशन को, स्पेसिफिक ऑटो कॉन्फ़िगरेशन को जिसकी आपको ज़रूरत है। तो ये भाई बहुत तगड़ा एनोटेशन है इनेबल ऑटो कॉन्फ़िगरेशन, और यही सबसे कमाल का एनोटेशन है। इसमें अपने आप से चीज़ें ऑटो कॉन्फ़िगर हो जाती हैं। पहले क्या होता था, हमें मैनुअल कॉन्फ़िगरेशन करना पड़ता था, लेकिन spring boot ने इनेबल कर दिया सारे ऑटो कॉन्फ़िगरेशन को, ठीक है। एक चीज़ मैं और देखना चाहूँगा यार, यहाँ पे आ जाओ, एक चीज़ और देखना चाहूँगा मैं, जरा इसको अनकमेंट करो, अनकमेंट कर दिया, कंट्रोल एंटर करो, इस क्लास के अंदर चलते हैं एंड थोड़ा सा और देखते हैं, यहाँ पे कुछ चीज़ें और देखते हैं।
हाँ इसकी डॉक्यूमेंटेशन जरा देखते हैं, ठीक है लेट्स सी डॉक्यूमेंटेशन पढ़ना ज़रूरी है यार। Enable auto configuration of the Spring application context, attempting to guess and configure beans that you likely need. Okay, beans auto configuration मतलब यही है, बीन्स जो जरूरत होती है उस चीज़ के लिए उसको ऑटो कॉन्फ़िगर कर देगा। Auto configuration classes are usually applied based on your class path, ठीक है, यही चीज़ हम लोगों ने सीखा। And what beans you have defined, ठीक है। For example if you have a Tomcat embedded jar on your class path you are likely to want, ठीक है, मैं तो समझ गया भाई, आप समझ लीजिएगा, ठीक है, मैं समझ गया, आप भी समझ लीजिएगा, मैंने समझाया, कहानी वही है, कहानी वही है, ठीक है। चलो भाई अब नेक्स्ट एक और एनोटेशन के बारे में आपको बता देता हूँ यहाँ पे। नेक्स्ट इनेबल एमवीसी, ये enable web MVC, web MVC configuration को इंपोर्ट करने के लिए पहले यूज होता था स्प्रिंग बेस्ड एप्लीकेशंस में, बट बट ये spring boot एप्लीकेशंस में ज़्यादा नहीं यूज होता है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट जब स्प्रिंग की कॉन्फ़िगरेशन इनेबल होती है ऑटो कॉन्फ़िगर, तो वहाँ पे इस ऑटोमेटिक ये यूज होता था, तो आपको यूज करने की ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती है मैक्सिमम। करता क्या है, ये इनेबल कर देता है हमारे मतलब स्प्रिंग एमवीसी से रिलेटेड जितने भी कॉन्फ़िगरेशन उनको इंपोर्ट करने के लिए अपने क्लास के लिए क्लास में होता था, देन हम लोग उसको अपने हिसाब से वेब वेब एमवीसी कॉन्फ़िगरर को यूज करके हम लोग क्या करते थे, चेंज भी कर लेते थे एडवांस कॉन्फ़िगरेशन को, बट अभी ये spring boot में नहीं यूज होता है, ठीक है। अब बात करते हैं प्रॉपर्टी एंड वैल्यू, ये दो annotations के बारे में। ओके, सो अब देखो यार, प्रॉपर्टी सोर्स और वैल्यू, ये दोनों एनोटेशन इंपॉर्टेंट है एंड ये कॉन्फ़िगरेशन से रिलेटेड है थोड़ा सा। कभी कभी क्या होता है कि हमें अपनी खुद की कॉन्फ़िगरेशन बनानी पड़ती है, खुद की फाइल अपनी बनानी पड़ती है एंड वहां से हमें डेटा को लोड करना होता है। अब आप एग्जांपल समझो, बाय डिफॉल्ट हमारे पास जो spring boot में कॉन्फ़िगरेशन फाइल होती है वो है ये एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज फाइल। इसके अंदर हम कॉन्फ़िगरेशन रख सकते हैं एंड इसे spring boot यूज करता है। बट सपोज हमने कुछ अपनी फाइल रखी है, अपनी एक फाइल बनाई है, रिसोर्सेज के अंदर राइट क्लिक करेंगे, फाइल बना देते हैं और माई कॉन्फ़िग डॉट प्रॉपर्टीज फाइल, ठीक है, ये फाइल मैंने बना दी है। इसके अंदर हमने कुछ अपना अपने कुछ प्रॉपर्टीज रख रखी हैं, जैसे मैंने रखा है यहाँ पे ऐप डॉट नेम, मैंने कहा यहाँ पे है my app name and then मैंने यहाँ रखा ऐप डॉट पोर्ट, मैंने ऐसे रख दिया है app dot port and app dot database, कुछ ऐसे मैंने रख दिया है और टेस्ट डेटाबेस। यहाँ पे डबल कोट इसमें लगाने की ज़रूरत नहीं है, आई डोंट थिंक, हाँ डबल कोट लगाने की ज़रूरत नहीं, यहाँ पे लिख देते हैं माई और डीबी, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें रीड करना है इन चीज़ों को अपने प्रोजेक्ट के अंदर, ठीक है। अब देखो बाय डिफॉल्ट तो एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज रीड होती है, बट हमें अपने खुद के फाइल से रीड करना है। तो रीड कैसे करेंगे, हम ये दोनों एनोटेशन यूज करेंगे रीड करने के लिए, ठीक है। कैसे हम यूज कर देंगे किसी भी क्लास के ऊपर। सपोज हमने यहाँ पे मेन क्लास के अंदर है, ठीक है, और हमें यहाँ पे रीड करना है, या सपोज हम अपने कंट्रोलर के अंदर है, कंट्रोलर के अंदर है, कंट्रोलर रीड कहीं भी रीड करना है, तो हम यहाँ पे प्रॉपर्टीज बना लेंगे, डिफाइन कर लेंगे। या चलो मैं एक फाइल ही बना लेता हूँ, एक फाइल बना लेते हैं, और लेट सपोज बना लेते हैं माई, क्या था भाई, माई कॉन्फिग डॉट प्रॉपर्टी, तो माई कॉन्फिग वैल्यूज डॉट या क्लास फाइल, एक क्लास मैंने बनाया, इसी के अंदर हम डेटा रीड करने वाले हैं, तो इसको बना देंगे कंपोनेंट, जैसे कि इसका ऑब्जेक्ट ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाए, और इसके अंदर हम फील्ड्स बना देंगे। हम कहेंगे एक फील्ड है हमारे पास ऐप नेम की, एंड एक फील्ड है हमारे पास और ऐप पोर्ट की, एंड एक फील्ड है हमारे पास private string app data DB की, ऐप डीबी की। एंड हम लोग क्या करेंगे, बस इसका कंस्ट्रक्टर बनाओ, चाहे डिफॉल्ट रहे तो मैं क्या करूँगा, मैं गेटर सेटर्स बना लूँगा, ठीक है, डेटा को गेट और सेट करने के लिए। चलो अब इसके अंदर डेटा को डालने के लिए यहाँ पे मैं यूज करूंगा at the rate value annotation. Value क्या करेगा, वैल्यू बेस्ड ऑन आपने क्या प्रॉपर्टी यहाँ पास की है, इस फाइल से डेटा को यहाँ पे लाएगा। जैसे मैं डबल कोट्स लिखूंगा और लिखूंगा डॉलर, और मैं यहाँ पे लिख दूंगा अपनी प्रॉपर्टी का नाम, प्रॉपर्टी मतलब ऐप डॉट नेम, इसका नाम देंगे तो ये वैल्यू हमें दे देगा, ठीक है। कैसे, ऐप डॉट नेम। सेम मैं दूसरे के लिए करूँगा, सेम मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ भी आऊँगा at the rate value and value के अंदर भी डॉलर, ये होता है expression guys, app dot port, and then मैं फिर से यहाँ पे at the rate value and यहाँ पे फिर से डॉलर ऐप डॉट पोर्ट के बाद, सॉरी क्या था एक डीबी, I don't know, एक बार नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, हाँ डेटाबेस, ऐप डॉट डेटाबेस, तो यहाँ पे ऐप डॉट डेटाबेस, ओके आ गया, ठीक है। अब इसके अंदर वैल्यूज अपने आप से आ जानी चाहिए। अब इसको यूज़ कैसे करेंगे, हम आते हैं अपने मेन क्लास के अंदर ही यहाँ प्रिंट कर लेते हैं। कैसे, हम चाहते हैं यार गाइस कि हम डायरेक्टली इसको ऑटो वायर करें। सो लेट्स ऑटो वायर, मैं करूँगा प्राइवेट एंड अपने माई कॉन्फ़िग वैल्यूज़ को यहाँ पे ऑटो वायर कर दूंगा, क्योंकि इसका ऑब्जेक्ट अपने आप से अवेलेबल होगा ना, क्योंकि इसको मैंने क्या बना रखा है एट द रेट कंपोनेंट, तो इसका ऑब्जेक्ट अपने आप से बन जाएगा, इसके अंदर वैल्यूज आ जाएंगी, और हमने इसका ऑब्जेक्ट यहाँ पे इसके अंदर ऑटो इंजेक्ट करा दिया, मतलब ऑटो ऑटो वायर करा दिया, तो अपने आप से यहाँ वैल्यू आ जानी चाहिए। वैल्यूज को हम कैसे यूज करेंगे, और जावा का रूल कहता है कि आप नॉन स्टैटिक वेरिएबल को स्टैटिक के अंदर डायरेक्टली नहीं यूज कर सकते, तो मैं क्या करूँगा, हमारे पास एक यूटिलिटी है, हम यहाँ पे इंप्लीमेंट करेंगे एक इंटरफेस है command line, command line, command line runner होता है भाई, कमांड लाइन रनर, एंड ये हमें एक मेथड दे देगा रन, तो ये रन अपने आप से चल जाता है। अब ये नॉन स्टैटिक मेथड है और ये भी नॉन स्टैटिक है, डायरेक्टली हम इसको यूज़ कर सकते हैं, तो ये मेथड अपने आप चल जाएगा जैसे ही आप अपने एप्लीकेशन को स्टार्ट करते हो, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे आउट करूंगा वैल्यूज डॉट गेट, देखते हैं वैल्यूज डॉट गेट, पहले नेम प्रिंट करो, देन एस आउट करो values dot get port print करो, एंड देन एस आउट करो values dot get DB print करो। रन करते हैं, अभी एरर आएगी, बताता हूँ क्यों, ठीक है। ये देखिए एरर आई, वो एरर के लिए आपको बता रहा है cannot resolve app dot name. वो कह रहा है कि जब मैंने ऐप डॉट नेम की वैल्यू निकालने की कोशिश की तो ऐप डॉट वैल्यू मिला ही नहीं, रिजॉल्व ही नहीं हो पाया, ठीक है। तो हो क्या रहा है गाइस, वो एप्लीकेशन और प्रॉपर्टीज को तो पहचान रहा है, इसके अंदर ऐप डॉट नेम डाल दोगे तो आ जाएगा, बट माई कॉन्फिग को नहीं पहचान रहा है, ठीक है। तो प्रॉपर्टीज के अंदर से डेटा नहीं आ पा रहा है, वैल्यू अपना काम कर रहा है, वैल्यू फाइल से ये देख रहा है, लेकिन किस फाइल से उसे देखना है इस चीज को कैसे हम डिफाइन करेंगे, इस चीज को हम डिफाइन कर सकते हैं प्रॉपर्टी सोर्स एनोटेशन से। किसी भी कॉन्फ़िगरेशन क्लास में, चाहे इसके अंदर, किसी भी कॉन्फ़िगरेशन क्लास के अंदर, चाहे इसके अंदर, जिसके अंदर क्या लगाओ कॉन्फ़िगरेशन, वहां पे आकर के आपको बताना है प्रॉपर्टी सोर्स। मैं कहूँगा प्रॉपर्टी सोर्स, और यहाँ पे आपको लिखना है क्लास पाथ की हमारे क्लास पाथ में एक फाइल है माई कॉन्फ़िग डॉट प्रॉपर्टीज। बस अब ये प्रॉपर्टी सोर्स अपना काम कर दिया इसने। अब हम लोग मतलब इस क्लास इस फाइल को लोड कर लेगा इन्वायरमेंट में, और हम लोग माई कॉन्फ़िग प्रॉपर्टीज के अंदर से वैल्यू के हेल्प से इन वैल्यूज को हम लोग रीड कर लेंगे। लेट्स रन. अब रन करते हैं, देखते हैं। एंड ये देखिए आपका काम हो चुका है। देखिए माई ऐप नेम आ गया, पोर्ट आ गया, डीबी आ गया। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, अपने फाइल से डेटा को रीड कर लेते हैं। अपने फाइल से डेटा को रीड करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, अपने क्लास पाथ में अपनी फाइल को लोड करने के लिए हम प्रॉपर्टी सोर्स एनोटेशन यूज़ करते हैं, जो कि हमने यहाँ डिफाइन कर रखा है। कहाँ डिफाइन कर रखा है, ऐप कॉन्फ़िग के अंदर ये रहा, ठीक है। किसी भी कॉन्फ़िगरेशन क्लास के अंदर डिफाइन करना, और वैल्यूज की हेल्प से हम लोग उस फाइल से प्रॉपर्टी की वैल्यू को रीड करते हैं, वैल्यूज की हेल्प से, इस तरह से, ठीक है। सो आई थिंक आपको समझ में आएगा। एंड हमारे दस एनोटेशन और कवर हो गए यहाँ तक के। बाकी आपके पास कोई एनोटेशन है तो आप कमेंट्स में बता दीजिए, मैं प्रैक्टिकली उसको करके दिखाऊंगा। साथ ही साथ हम लोग डिस्कस भी रहे हैं और इस इन दसों के बारे में जब नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा तो इन दसों के बारे में मैं यहाँ पे इस तरह से मेंशन कर दूंगा, लिख दूंगा। चलिए भाई मिलता है नेक्स्ट वीडियो। और हाँ यार, आपने ये सीरीज एक्सेस नहीं की जाकर के एक्सेस कर लीजिए, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा कंटेंट मैं लाने वाला हूँ। धीरे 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 जितने भी इंटरव्यू क्वेश्चंस होंगे वो सब मैं इसके अंदर डाल दूंगा, ठीक है। और इंटरव्यू क्वेश्चंस भाई देखो तगड़े वाले हैं, ऐसा नहीं कि हमने उठाए और एक एक करके डिस्कस करते हैं। भाई हमने दस दस डिस्कस किए हैं, बीस बीस डिस्कस करेंगे एंड तगड़े तगड़े क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ओके। चले भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।
It's not a game, it's a rage thing.